जय हिंद दोस्तों, मैं satish स्वागत करता हूँ आपके channel exam practice with satish में। तो आज की नई वीडियो लेकर के आया हूँ मैं केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड, जो कि टॉपिक है EDUCATIONAL POLICIES, और ये जो किसके अंतर्गत है, ये EDUCATION AND LEADERSHIP topic के अंतर्गत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का पहला प्रश्न, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार विद्यार्थियों के मूल्यांकन में किन आयामों की प्रगति, अद्वितीयता को शामिल करना चाहिए? As per NEP 2020, assessment of learner should include the progress as well as uniqueness of learner in. क्या, क्या होना चाहिए? अ, किन आयामों की प्रगति व अद्वितीय, अद्वितीयता को शामिल करना चाहिए? तो इसका जो सही आंसर है ये संज्ञानात्मक, भावात्मक, मनोगत्यात्मक, ये तीनों हैं। कॉग्निटिव, अफेक्टिव, साइकोमोटर डोमेन्स, ये तीनों ही क्या है, आयाम को शामिल करना चाहिए एनईपी 2020 के अनुसार। अगले प्रश्न में बढ़ने के पहले मैं बता दूँ कि ये जो सीरीज चल रही है ये हमारी, ए, Pedagogy की सीरीज चल रही है। डेली मैं 10 क्वेश्चंस लेकर के आता हूँ, जिससे आपका रिवीजन और नए प्रश्न आपका, ए, प्रश्नों में आपकी इजाफा होगा। और इस बार मैं बता दूँ, ये जो वीडियो है एनईपी जो क्वेश्चन आपने देखा है पहले प्रश्न में, एनईपी के इस बार बहुत सारे प्रश्न आने की संभावना है, तो, अ, रिक्वेस्ट है कि एक बार एनईपी को जरूर पढ़िए। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किसका परिणाम था? तो ऑप्शन है आपके कोठारी आयोग, एनसीएफ 2005, एनईपी 2020 या एनसीएफ 2000 में। तो ये जो ब्लैक बोर्ड है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, ये एनसीएफ 2005 का परिणाम था। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसे टिक कर लीजिएगा। एनसीएफ 2005 में ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड लाया गया था और ये मुख्यतः प्राथमिक शिक्षकों के लिए उपयोगी था, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड एनसीएफ 2005 के अंतर्गत लाया गया था। भारत में बाल अधिकार किस आयु वर्ग के बच्चों पर लागू होते हैं? ऑप्शन है जन्म के दिन से 6 वर्ष तक, 6 से 14 वर्ष तक, 14 वर्ष से कम आयु तक, 18 वर्ष से कम आयु तक। Child rights in India are applicable to the following age group of children. Day of birth to 6 year, 6 to 14 year, below 14 year या बिलो 18 ईयर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है 18 वर्ष से कम का। हालाँकि इस प्रश्न में कुछ लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है कि 6 से 14 वर्ष, तो वो जो है आरटीई है, आरटीई जो है एक्ट है 2009, उसके अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के बालकों को फ्री एंड एसेंशियल EDUCATION का प्रावधान किया गया है। लेकिन यहाँ पर किसकी बात हो रही है? बाल अधिकारों की। तो 18 वर्ष से कम का जो है वो बालक ही माना जाता है, उसके बाद वो वयस्क नागरिक बन जाता है 18 वर्ष के बाद। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
स्वच्छ पेयजल आपूर्ति के संदर्भ में विद्यालय में क्या होना चाहिए? With respect to clean drinking water supply what should be there in a school? सुरक्षित पेयजल की व्यवस्था होनी चाहिए, पानी ढका हुआ भंडारण होना चाहिए, विद्यालय की क्षमता के अनुसार पीने का पर्याप्त पानी होना चाहिए। आपको उत्तर मुझे उम्मीद है जरूर पता ही चल गया होगा। तो इसका वन, टू और थ्री तीनों उत्तर जो है इसके सही हैं, तीनों विकल्प। और ये आपके बेसिक समझ आधारित ये क्वेश्चन था, इसमें कोई आपको अलग से याद करने की जरूरत नहीं थी। अगला प्रश्न देखते हैं। डैश ने बेह-, बेहतर बुनियादी ढांचे जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर, बेहतर छात्र शिक्षक अनुपात, स्कूल प्रबंधन समिति, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी की बढ़ी हुई भूमिका के प्रावधान पर जोर दिया है। तो किसने जो जोर दिया है इन सब के बारे में, तो ये मैं बता दूं इसका उत्तर है आरटी अधिनियम जो है ए, 2009 में जो आया है, उसने हमेशा इसके बेहतर छात्र शिक्षक अनुपात जो है कि स्टूडेंट टीचर्स का क्या रेशियो रहना चाहिए, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके डेवलपमेंट पर जोर दिया गया है आरटी अधिनियम में 2009 में। अगला प्रश्न देखते हैं, एनईपी 1986। आपको बता दूं ये जो एनईपी है ये हमारी तीसरी चल रही है, पहली 1968 में आई थी और दूसरी जो है ये 1986 में आई थी और तीसरी जो है एनईपी 2020 है। तो महत्वपूर्ण शैक्षिक उद्देश्य क्या है इसका? तो universal education, universal retention, universal access and enrolment and primary education. ये 1986 का पूछा गया है। तो 1986 में आपको पता है बहुत कम बच्चों की पहुंच थी, शिक्षा की पहुंच जो है बहुत कम बच्चों थी, इसीलिए उद्देश्य ये बनाया गया कि सार्वभौमिक पहुंच और नामांकन, तो यूनिवर्सल एसेस एंड एनरोलमेंट। और अभी का जो है, अभी का क्वालिटी एजुकेशन ये है उद्देश्य, क्योंकि इनरोलमेंट लगभग पहुंच चुका है सभी तक। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण परिषद जो कि एनसीपीसीआर कहलाता है, आपको इसका फुल फॉर्म भी जरूर याद कर लेना है। क्या है? National council of protection of child rights. ये क्या करता है, इसका उत्तरदायित्व क्या है? ऑप्शन है बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के अधिकार से संबंधित शिकायतों की जांच करना, कार्यान्वयन समीक्षा की स्थिति का आवधिक सामाजिक संपरीक्षा करना, इस अधिनियम के तहत अधिकारों के लिए सुरक्षा उपायों की जांच, समीक्षा और प्रभावी कार्यान्वयन उपायों की सिफारिश करना। इंग्लिश में देख लेते हैं, inquire into complaints relating to child right to free and compulsory education, conduct periodic social audit of the status implementation and review, examine and review safeguards for rights under this act and recommend measures for effective implementation. तो आपने देखा होगा ये जो तीनों हैं, तीनों ही एनसीपीसीआर के उत्तरदायित्व हैं, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसीलिए जो सही उत्तर होगा वो ऑल ऑफ देम हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रशिक्षण कार्यक्रम programme of mass orientation of school teachers का शुभारंभ किसने किया? तो who launch the training programme जिसका नाम है programme of mass orientation of school teachers, तो पी मोस्ट, आपको इसका फुल फॉर्म याद रखना है। किसने यह शुभारंभ किया, लॉन्च किया? तो ये एनसीईआरटी, तो एनसीईआरटी द्वारा ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया था। वैसे बताया जाता है कि जब कोई किसी भी टीचर की स्कूल में ज्वाइनिंग होती है नई, तो एक ट्रेनिंग होती है, शुभारंभ ट्रेनिंग या जिसको इंडक्शन कोर्स कहते हैं, लेकिन वो उतना प्रभावी नहीं है क्योंकि सिर्फ उस इंडक्शन होने से एक टीचर जो है वो अच्छी भूमिका नहीं निभा पाता है कक्षा में हमेशा के लिए। तो इसीलिए एक और प्रोग्राम एनसीईआरटी द्वारा लाया गया था पी मोस्ट का, तो programme of mass orientation of school teachers NCERT द्वारा शुभारंभ किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर बल देती है? एनईपी 2020 एम्फेसाइज ऑन लचीला बहुस्तरीय गति आधारित अधिगम, flexible multi level activity based learning, यही इसका सही उत्तर हो जाता है क्योंकि एनईपी जो 2020 वो कहती है कि एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए प्राइमरी एजुकेशन में और फ्लेक्सिबल मल्टी लेवल होनी चाहिए, कई तरह की एक्टिविटी होनी चाहिए और वो रिजिड नहीं होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं, ओनली संज्ञानात्मक विकास के पहलू, राष्ट्रीय पाठचर्या के मानकीकरण, बच्चों के स्मरण कौशल के मापन पर। तो सबसे सटीक जो उत्तर हमारा है वह यह है कि लचीला बहुस्तरीय गति आधारित अधिगम जो है इस पर एनईपी 2020 बल देती है। आज की वीडियो का अंतिम और आखिरी प्रश्न, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, इससे काफी क्वेश्चन बनने वाले हैं, आपसे बनना चाहिए ये वाला, के अंतर्गत एक बच्चे को निम्नलिखित में से किस स्कूल में प्रवेश पाने का मौलिक अधिकार है? ये एक मौलिक अधिकार बन, बना दिया गया है। किसी भी, पहला है ऑप्शन, किसी भी सरकारी स्कूल में, निजी स्कूल में, गैर सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक स्कूल में या सभी स्कूल में। आपको इसका उत्तर सोच लीजिए। तो इसका जो सही उत्तर है इन ऑल स्कूल, किसी भी स्कूल में प्रवेश देने से मना नहीं किया जा सकता किसी भी बालक को। तो सभी स्कूल में आरटी 2009 के अंतर्गत किसी बच्चे को प्रवेश पाने का एक मौलिक अधिकार है। तो ए, आज की वीडियो यहीं तक थी। मैंने 10 क्वेश्चंस लिए हैं। उम्मीद है आपके जो नॉलेज लेवल में या आपका रिवीजन जो हुआ होगा अच्छी तरह से। आपको यदि वीडियोस पसंद आती हैं तो ज़रूर हमारी वीडियोस लाइक करिए, कमेंट्स करिए, जिससे हम और अधिक से अधिक आपके लिए एग्ज़ाम ओरिएंटेड वीडियोस बना सकें, एक मोटिवेट हो सकें। और हमारी पुरानी वीडियोस भी सिलेबस से रिलेटेड हैं पूरी, जो मैंने डाली हुई है MCQ की सीरीज़, उन्हें देखना मत भूलिए। मैंने इसमें प्लेलिस्ट भी बना रखी है। मैं इसके चैनल की जो लिंक है, टेलीग्राम चैनल मैंने बना रखा है, जिस पे मैं सारी जो पीडीएफ भेज देता हूँ, उससे आपकी एक बार और आपका रिवीजन हो जाएगा। तो आपकी चैनल, ये जो टेलीग्राम चैनल है उससे ज़रूर जुड़िए, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, इसी तरह वीडियो देखते रहिए। So thank you so much for watching this video.